यदि आप भी बिहार बोर्ड से मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम 2024 में उत्तीर्ण कर चुके हैं और जो आपको मैट्रिक उत्तीर्ण करने पे दस हज़ार रुपया और इंटर उत्तीर्ण करने पे जो पच्चीस हज़ार रुपया मिल रहा है, इस प्रोत्साहन राशि के लिए अगर आप ऑनलाइन आवेदन कर दिए हैं तो समझेंगे अभी के इस वीडियो में कि अगर आपका फॉर्म मान लीजिए किसी कारण से रिजेक्ट दिखा रहा है, जैसे काफ़ी विद्यार्थियों का पीएमएफएस वगैरह कारण से रिजेक्ट दिखा रहा है, तो कब तक आपका, अगर मान लीजिए आप आधार कार्ड वगैरह सीडेड करा लेते हैं तो कब तक आपके खाते में पैसा आ जाएगा। उसके साथ साथ जिनका रिजेक्ट नहीं हुआ है उनको क्या कार्य करना है जिससे कि चंद दिनों के अंतर्गत आपके खाते में पैसा भेज दिया जाए। तो चलिए हम लोग समझते हैं ध्यान से, मैट्रिक और इंटर दोनों पास प्रोत्साहन राशि के लिए हम लोग चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आपका अगर मान लीजिए किसी कारण से, देखिए सबसे पहला काम तो आपका है कि आपको अप्लाई ऑनलाइन मतलब कि अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा। फर्स्ट स्टेप में देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि आपको स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, तो रजिस्ट्रेशन वर्तमान में हो रहा है। अगर आप मैट्रिक या इंटर की बोर्ड एग्जाम उत्तीर्ण किए, अगर अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं प्रोत्साहन राशि के लिए, तो मैट्रिक और इंटर दोनों का लाइव में एक छात्र का रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर के दिखा चुका हूं। तो सबसे पहले तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो वहां से वो वीडियो देखकर चैनल को सब्सक्राइब करके जाकर देख लीजिएगा, वीडियो मिल जाएगा, या चेक कीजिएगा लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या ये जब वीडियो खत्म होगा तो यहाँ पे मैट्रिक और इंटर दोनों का लिंक आएगा, तो वहां से देखकर सबसे पहले आपको अप्लाई करना है। अब चलिए जो भी विद्यार्थी अप्लाई वगैरह कर दिए हैं, अगर मान लीजिए आपका जो मैं स्क्रीन पे यहाँ पे दिखा रहा हूँ पिक्चर, अगर इस कारण से अर्थात क्या आपका पीएमएफएस अगर रिजेक्ट दिखा रहा है, अर्थात कि इसका मतलब क्या है कि आपका आधार कार्ड बैंक खाता से सीडेड नहीं है, तब उनके लिए क्या सॉल्यूशन है। तो उनके लिए देखिए यही है कि आपको बैंक में जाना होगा और आपका सीडेड वगैरह करा लेना होगा अकाउंट। और सीडेड कराने के बाद अगर मान लीजिए आप सीडेड भी करा लिए होंगे फिर भी आपका रिजेक्ट दिखा रहा है, तब क्या करेंगे? तब आपको एक बात क्लियर समझना है कि आपको कम से कम पंद्रह दिन का इंतजार करना है। देखिए यहाँ पे लिखा गया कि बैंक खाता आधार से सीड होने के पंद्रह दिन तक आप इंतजार कीजिए, उसके बाद ऑटोमेटिक आपका मतलब कि पोर्टल पे अपडेट हो जाएगा, अर्थात कि दोबारा आपको ऑनलाइन नहीं करना है। ठीक है, स्पष्ट शब्दों में समझिए, आपको दोबारा ऑनलाइन नहीं करना है। अगर रिजेक्ट हुआ है, आप सुधार करा लिए, सीडेड वगैरह आपका हो गया है, तो आपको पंद्रह दिन का इंतजार करना है। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए अब बात करते हैं कि आपका पैसा वगैरह कब तक आ जाएगा। तो पैसा कब तक आएगा, तो देखिए सबसे पहले तो आपका मतलब कि अप्लाई आप करेंगे, रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद आपको बार बार एप्लीकेशन स्टेटस, देखिए यहाँ पे लिखा गया है कि एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। अगर आपका हर एक चीज सही है तो आपका सभी चीज अपडेट हो जाता है मैक्सिमम सात दिन में। ठीक है, अगर सभी चीज आपका सही है तो सात दिन में अपडेट हो जाएगा, इसी में समय लगता है। इसके बाद जैसे ही अपडेट होगा आपको यूजर आईडी पासवर्ड दे दिया जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। उसके बाद आप तुरंत फाइनल सबमिट करेंगे, उसमें कुछ नहीं करना होता है, दो चार जानकारी टिक वगैरह करना होता है, उसके चंद दिनों बाद आपके खाते में पैसा आ जाता है। तो अगर अप्लाई आप नहीं किए तो पहले अप्लाई करेंगे, अगर अप्लाई कर दिए हैं, अगर रिजेक्ट वगैरह हुआ है, सुधार करा लिए, तो मैं बोला पंद्रह दिन आपको वेट करना है, आपको फिर दोबारा ऑनलाइन नहीं करना है, तो आपके खाते में पैसा आएगा, मतलब सभी चीज़ ऑटोमेटिक अपडेट हो जाता है।
अगर आपका कुछ किसी कारण से रिजेक्ट नहीं है तब आपको बार बार एप्लीकेशन स्टेटस चेक करना है। अब चलिए, अगर आप फॉर्म भर दिए हैं, आप रजिस्ट्रेशन वगैरह कर दिए हैं, तो कौन सा कार्य आपको करते रहना है जिससे कि आपके खाते में जल्द पैसा आ जाए, आइए उसको लाइव समझते हैं। ध्यान से समझिएगा, यहाँ से आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके और गूगल सर्च बॉक्स में आइए और यहाँ पे मैं काफी आपको आसान तरीका बता रहा हूँ कि यहाँ पे देखिएगा जो ए आर जॉब पोर्टल, यहाँ पे जो स्पेलिंग है आपके स्क्रीन पे लिखा हुआ भी आ रहा होगा। ऐसे सभी काम आप A R carrier point dot com website पर भी जाकर कर सकते हैं, बट उससे भी आसानी से आप यहाँ से कर सकते हैं कि A R job portal search कीजिएगा, जो स्पेलिंग यहाँ पे देख पा रहे हैं वहीं सेम स्पेलिंग आपको टाइप करके सर्च करना है, आपके सामने सर्च रिजल्ट आ जाएगा। A R job portals dot com official website यहाँ पे इस तरह आप में शो होगा। सिंपल सा आपको इस वेबसाइट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, आपके सामने कुछ इस तरह वेबसाइट ओपन हो जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या है कि सबसे ऊपर, इसलिए मैं बोला कि इस पे काफी आसान है कि सबसे ऊपर आपको पोस्ट मिल जाएगा मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि का, और यहीं पे नीचे की तरफ बढ़िएगा तो दूसरे नंबर पे आपको पोस्ट मिल जाएगा, आपका आधार कार्ड वगैरह सीडेड है कि नहीं कैसे चेक करेंगे, ये भी पोस्ट आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर पोस्ट है मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि को लेकर, तो आप चाहे मैट्रिक के विद्यार्थी इंटर के, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करके नीचे की तरफ बढ़िएगा, इस तरह नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते आइएगा, ठीक है। यहाँ पे पूरा जानकारी है, डेट वगैरह देखिए मैट्रिक इंटर सभी का अपडेट है। नीचे की तरफ बढ़ते आइएगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे अगर आप टेंथ के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे आपके लिए पर्याप्त लिंक दिया गया है। अगर आप आवेदन कर लिए हैं तो आपको जो मैं कार्य बता रहा हूँ ये आपको करते रहना है। अगर आप इंटर के परीक्षार्थी हैं तो यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ बढ़िएगा तो यहाँ पे इंटर का पर्याप्त लिंक दिया गया है, तो आपको यहाँ से सभी कार्य करना होगा। अब देखिए आपको काम क्या करना है कि अगर आप मैट्रिक पास प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं तो यहाँ पे देखिए लिखा गया है व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, और यहाँ पे क्लिक here बना है, इस क्लिक here पे सिंपल सा आपको क्लिक करके अपना स्टेटस चेक करना है, ठीक है। वहीं पे अगर आप क्लास ट्वेल्व की बोर्ड एग्जाम पास किए अर्थात कि इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए आवेदन किए हैं तो यहाँ पे बना है व्यू एप्लीकेशन स्टेटस, देखिए यहाँ पे लिखा भी गया है ट्वेल्व पास के लिए, यहाँ पे क्लिक here बना है, मतलब टेंथ वाले विद्यार्थी टेंथ वाले लिंक से करेंगे सभी काम और ट्वेल्व वाले ट्वेल्व वाले लिंक से। तो व्यू एप्लीकेशन स्टेटस के सामने जो क्लिक here है, सिंपल सा आपको इस क्लिक here पे क्लिक कर देना है। अब आपके सामने देखिए स्टेटस चेक करने के लिए जो बोल रहा था कि आवेदन करने के बाद स्टेटस आपको देखते रहना है, इसका पेज ओपन कर देगा। आप मैट्रिक के परीक्षार्थी हैं तो मैट्रिक वाला अपना रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कीजिएगा जो आपके एडमिट कार्ड मार्कशीट पे होगा। इंटर के परीक्षार्थी है तो इंटर वाला रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप कीजिएगा और सर्च बटन पे सिंपल सा आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पे आपका सभी डिटेल ओपन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो आप भरे हैं डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं आप। स्कूल का नाम, आपका नाम, यहाँ पे आपका आधार नंबर, मोबाइल नंबर। अब देखिए यहाँ पे अगर आपका रिजेक्टेड दिखा रहा है, मैं फिर से एक पिक्चर दिखा रहा हूँ कि ऐसे अगर आपका यहाँ पे रिजेक्टेड दिखा रहा है तब आपको सीडेड वगैरह कराना होगा और उसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, इंतजार करना है, पंद्रह दिन में यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। और जिन का भी अकाउंट वगैरह वेरीफाइड इस तरह शो करे तो समझिए आपका कोई भी त्रुटि नहीं, आपका सभी चीज सही है। तो अब यहाँ पे जैसे इस छात्रा का वेरीफाइड है, अब यहाँ पे देखिएगा इनका जैसे आधार डीओ भी वेरीफाइड है, तो उसी तरह सभी वेरीफाइड जब शो हो जाएगा।
अगर कुछ भी इसमें रिजेक्ट होता है तो यहीं पे शो करेगा। तो आपको अकाउंट एक बार स्टेटस चेक करना और करते रहना है यहाँ से, ताकि तभी आपको पता चलेगा कि आपका फॉर्म वगैरह की क्या वर्तमान स्थिति है। तो यहाँ पे अगर इसी तरह आपका सभी चीज वेरीफाइड जब शो करने लगेगा तब आपका यूजर आईडी पासवर्ड आएगा, आपको, आपको फाइनलाइज करना होगा, तो सीधे आपका पेमेंट स्टेटस शो करना शुरू हो जाएगा और आपका सभी चीज सही रहा तो चंद दिनों में आपके खाते में पैसा आ जाएगा। तो जिनका भी समझिए अकाउंट वेरीफाइड दिखा रहा है उनका कुछ दिन में सभी चीज अपडेट होगा, तब आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा। बस सभी चीज ग्रीन हो जाना चाहिए, इसी तरह जो यहाँ पे रेड है ये भी ग्रीन हो जाना चाहिए। यहाँ से आकर आपको अपना स्टेटस वगैरह चेक करते रहना है, पहला काम तो यह है। और जो भी चीज़ रिजेक्ट होगा अगर आप आवेदन कर दिए तो उसको सुधार आपको कराते रहना है, ठीक है। तो बस एक ही कारण से रिजेक्ट होता है, अगर आपका डेट ऑफ बर्थ वगैरह मिसमैच है तो आपको आधार कार्ड सुधरवा सुधार कराना होगा डेट ऑफ बर्थ। अगर आपका सीडेड वगैरह की वजह से रिजेक्ट हो रहा है तो आपको आधार कार्ड बैंक खाता से सीडेड कराना होगा। अब आपका आधार कार्ड जो बैंक खाता से सीडेड है कि नहीं तो इसको कैसे चेक करेंगे, तो यहीं पे देखिए पहला पोस्ट है तो आपको आकर बार बार स्टेटस चेक करना है A R job portals dot com website से। और दूसरे पोस्ट पे देखिए यहाँ पे लिखा गया है आधार बैंक खाता से सीडेड, इसमें दोनों पोस्ट आपको सबसे ऊपर मिलेगा। दूसरे पोस्ट पे सिंपल से आपको क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे की तरफ बढ़ते आइएगा, पूरा सीडेड की प्रक्रिया समझाया गया। की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करते आइएगा तो पूरा ये प्रक्रिया है, समझ लीजिएगा पढ़ के। और यहाँ पे देखिए आपका सीडिंग वगैरह का फॉर्म वगैरह है और यहाँ पे आपका आधार कार्ड किस बैंक अकाउंट के लिए सीडेड है यहाँ से चेक करें लिखा गया है। देख लीजिए यहाँ पे लिंक है कि आधार कार्ड किस बैंक अकाउंट के लिए सीडेड है, आपका आधार कार्ड से बैंक खाता सीडेड है कि नहीं, अगर है तो कौन सा है वही आपको भरना होगा, तभी उसी खाते में पैसा आएगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा गया, यहाँ से चेक करें, सिंपल सा आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह पेज ओपन कर देगा। अब यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर आपको लॉगिन का यहाँ पे बटन मिलता है, ठीक है, ध्यान से समझ लीजिएगा, लॉगिन का यहाँ पे बटन मिल रहा है, इस पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है। जो यहाँ पे लॉगिन है इस पे क्लिक कीजिएगा सीधे के सामने देखिए इस तरह पेज ओपन कर देगा और यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर सही सही टाइप कीजिएगा और यहाँ पे जो एक कैप्चा शो कर रहा है यहाँ पे इंटर कैप्चा आपको करना है और लॉगिन विथ ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका जो भी मोबाइल नंबर आधार कार्ड से जुड़ा होगा उस रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को भर के और आपको सबमिट बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपके सामने अगर ऐसे पेज ओपन हो रहा है, अगर यहाँ पे लिख रहा है कि आपका आधार स्टेटस इनएक्टिव है, ठीक है, इनएक्टिव दिखा रहा है तो समझिए आपका कोई भी बैंक अकाउंट सीडेड वगैरह नहीं है, तब जाकर आपको सीडेड कराना होगा। और अगर आप में देखिए ऐसे लिख रहा है कि आपका एक्टिव लिख रहा है, यहाँ पे ध्यान से देख पा रहे होंगे, दूसरा मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अगर चेक कर रहे हैं यहाँ पे एक्टिव लिख रहा है स्टेटस और बता रहा है कि कौन सा अकाउंट नंबर सीडेड है, तो यही अकाउंट नंबर में आपका पैसा वगैरह आएगा। यहाँ से आकर आपको चेक कर लेना है कि आपका किस बैंक अकाउंट के लिए सीडेड है और क्या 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 शो होगा, मैंने आपको यहाँ पे जानकारी दे दिया। तो अगर आप भी मैट्रिक इंटर पास प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिए तो दो काम आपको करना होगा, एक तो सीडेड वगैरह तो यहाँ से आकर आप चेक कर सकते हैं और दूसरा कार्य है कि आपको स्टेटस चेक करना है। और अगर आप मान लीजिए सीडेड करा लिया, आपका फॉर्म में रिजेक्ट दिखा रहा है तो आपको पंद्रह दिन का इंतजार करना है और आपको आकर अपना पूरा स्टेटस वगैरह चेक करते रहना है यहाँ से। अगर आपका सभी चीज सही रहा तो चंद दिनों में अगर आपका किसी भी कारण से रिजेक्ट नहीं होता है तो कुछ दिन में आपके पास आपका सभी चीज अगर ग्रीन होता है तो यूजर आईडी पासवर्ड आएगा, या नहीं आता है तो यहाँ पे लिंक भी दिया गया है, गेट यूजर आईडी पासवर्ड पे क्लिक करके आप पासवर्ड वगैरह प्राप्त कर सकते हैं।
उसके बाद आप फॉर्म फाइनलाइज करेंगे, आपके खाते में पैसा आ जाएगा। तो बाकी सभी कार्य यहाँ पे A R job portals dot com website के यहाँ पे दोनों पोस्ट से कर लीजिए। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।